नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant 10 घंटे तक पूछताछ के बाद ईडी ऑफिस से निकले बाहर। अवैध खनन से जुड़े मामले को लेकर गुरुवार को ईडी ऑफिस पहुंचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से अधिकारियों ने करीब 10 घंटे तक लंबी पूछताछ की। दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट पर ईडी ऑफिस पहुंचे सीएम श्री सोरेन रात नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर पत्नी कल्पना सोरेन संग यहां से निकले। बता दें, कल्पना सोरेन भी देर रात ईडी ऑफिस पहुंची थी। यहां से दोनों सीएम आवास के लिए निकल गए। बताया गया कि ईडी के ज्वाइंट डायरेक्टर समेत तीन अधिकारियों की टीम ने सीएम से अवैध खनन मामले से संबंधित कई सवाल किए। ईडी ने दूसरी बार समन भेजकर मुख्यमंत्री को हाजिर होने का निर्देश दिया था। इससे पहले तीन नवंबर को भी पेश होने को कहा गया था, लेकिन सीएम ने अपनी व्यस्तता और विधि विशेषज्ञों से राय मशवरे के लिए तीन हफ्ते तक का समय मांगा था। इसके बाद ईडी ने 17 नवंबर 2022 को पेश होने का समय दिया। इसी के आलोक में गुरुवार को दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट में सीएम सोरेन ईडी ऑफिस पहुंचे। गढ़वा में करोड़ों की धान की हेराफेरी, पैक्स संचालक एवं मिल संचालकों की मिली भगत से गढ़वा जिले में करोड़ों रुपए की धान की हेराफेरी किए जाने का मामला सामने आया है। किसानों द्वारा पैक्स में बिक्री किए गए धान का उठाव करने के बाद सरकार को चावल की आपूर्ति नहीं करने वाले दस राइस मिल संचालकों पर प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश भी दिया गया है। जिन दस राइस मिल के खिलाफ मामला दर्ज होगा उसमें Aditya Dev mill private limited, Gupta ji brothers rice mill private limited, Hanuman ji model rice mill, Hariom rice mill, Jai Bajrang agro pharma private limited, Pashupati rice mill private limited, Shri Hanuman ji model rice mill Nokha, Shri Bhagwan ji modern rice mill, Singhania agro एवं Thakur ji rice mill private limited मुख्य हैं। पलामू में रघुवर दास का Cm Hemant पर हमला। पलामू आए Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने Cm Hemant सोरेन पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि ईडी को देखकर सीएम नाटक कर रहे हैं, राज्य की जनता सब देख रही है, जल्द ही इसका जवाब जनता देगी। उन्होंने श्री सोरेन को गरीब दलित पिछड़ों का घोर विरोधी बताया है। इसी का नतीजा है कि नगर निकाय चुनाव में कई सीटों में पिछड़ों को आरक्षण नहीं दिया गया। साथ ही उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन ने गरीब दलित पिछड़ों की स्वाभिमान और संवेदना के खिलाफ खेलने का काम किया है। पिछड़ों को उनके स्वाभिमान हक वाले सीटों पर आरक्षण नहीं देना उनके साथ धोखा हुआ है। आने वाले निकाय और विधानसभा चुनाव में जनता इसका जवाब जरूर देगी।
Jharkhand निकाय चुनाव 22 दिसंबर को संभावित। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव की तैयारी अंतिम चरण में है। राज्य निर्वाचन आयोग ने जहां नगर निगम, नगर परिषद तथा नगर पंचायतों के महापौर व अधीक्षकों के पदों का आरक्षण तय कर दिया है, वहीं चुनाव को लेकर अभी आवश्यक दिशा निर्देश उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी को दे दिए हैं। निर्वाची व सहायक निर्वाची पदाधिकारियों की भी सूची आयोग ने जारी कर दी है। निकाय चुनाव अगले माह 22 तारीख को हो सकता है। हालांकि राज्य निर्वाचन आयोग राज्यपाल रमेश बैस की स्वीकृति के बाद ही निकाय चुनाव की तारीख की घोषणा करेगा। उम्मीद की जा रही है कि आयोग शीघ्र ही चुनाव की घोषणा कर देगा। इसी के साथ राज्य के निकाय निर्वाचन क्षेत्रों में आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी। चुनाव एक चरण में ईवीएम के माध्यम से ही होना है। सीएम से पूछताछ के बाद ईडी ने जवाब को किया खारिज। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गुरुवार को लंबी पूछताछ की। Ranchi के एयरपोर्ट रोड स्थित ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय में सुबह करीब ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर ईडी के दफ्तर में घुसे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से रात दस बजे तक पूछताछ हुई। मुख्यमंत्री ने एक हजार करोड़ के अवैध खनन सहित विभिन्न मुद्दों पर तीन पन्नों में जो ईडी के प्रश्नों का उत्तर दिया था, उसे ईडी ने एक सिरे से खारिज कर दिया है। ईडी के अनुसार वह एक हजार करोड़ की रॉयल्टी चोरी का नहीं, बल्कि एक हजार करोड़ के अवैध खनन की जांच कर रही है, जो हेमंत सोरेन के मुख्यमंत्री काल में साहेबगंज के क्षेत्र में हुई है, वह भी तब जब मुख्यमंत्री खान एवं भूतत्व विभाग के मंत्री हैं। सीएम से पूछताछ पर भड़के मंत्री, कहा भाजपा की साजिश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से ईडी की पूछताछ के कारण Jharkhand में दिन भर राजनीतिक माहौल गर्म रहा। सुबह से ही ईडी कार्यालय और मुख्यमंत्री आवास के बाहर गहमागहमी बनी रही। उनके सरकारी आवास पर सुबह से मंत्रियों समेत विधायकों का जमावड़ा लगा रहा। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि केंद्र सरकार के निर्देश पर ईडी ने सीएम को समन दिया है। ईडी के अधिकारियों को नहीं चाहते हुए भी मजबूरी में ऐसा करना पड़ रहा है। अगर एक साल में एक हजार करोड़ का अवैध खनन हो जाए तो वे मंत्री के पद से इस्तीफा दे देंगे। सरकार संख्या बल के आधार पर बनती है और चलती है। सरकार के पास बावन विधायकों की संख्या है। हम प्रबल बहुमत में हैं। राज्य में भाजपा की साजिश कामयाब नहीं होगी। Hemant सरकार में चार नेताओं को कैबिनेट मंत्री का दर्जा। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर को मंत्री का दर्जा प्राप्त होगा। इसके अलावा Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय समिति सदस्य विनोद पांडे को भी मंत्री पद का दर्जा दिया गया है। राजेश ठाकुर और विनोद पांडे झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन के नेतृत्व में गठित Jharkhand राज्य समन्वय समिति के सदस्य हैं। उनके अलावा फागू बेसरा और योगेंद्र प्रसाद को भी मंत्री के समकक्ष सुविधाएं प्रदान की जाएगी। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने इस संबंध में संकल्प जारी कर दिया है। उल्लेखनीय है कि Jharkhand सरकार ने Jharkhand राज्य समन्वय समिति का गठन किया है। समिति का उद्देश्य राज्य सरकार को विविध विषयों पर परामर्श देना है। इसमें औद्योगिक विकास, आधारभूत संरचना की व्यवस्था आदि शामिल हैं।
नगर निकाय चुनाव के लिए तीन श्रेणियों में चुनाव चिन्ह निर्धारित। राज्य निर्वाचन आयोग ने नगर निकाय चुनाव के लिए मुख्य चुनाव चिन्ह तय कर दिए हैं। चूँकि यह चुनाव गैर दलीय होगा, इसलिए प्रत्येक पद के उम्मीदवारों को इससे चुनाव चिन्ह निर्वाची पदाधिकारी द्वारा आवंटित किए जाएंगे। जो चुनाव चिन्ह तय किए गए हैं उनमें चूड़िया से लेकर नेल कटर और डोली तथा कंट्यूर माउस से लेकर लैपटॉप और पेन ड्राइव भी शामिल है। उम्मीदवारों को उनके नाम के देवनागरी लिपि के वर्णमाला के अनुसार क्रम से चुनाव चिन्ह आवंटित होंगे। आयोग ने सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारियों का इसे लेकर दिशा निर्देश भी जारी कर दिए हैं। आयोग ने तीन श्रेणियों में 50-50 चुनाव चिन्ह तय किए हैं। नगर निगम के महापौर तथा नगर परिषद के अध्यक्षों के लिए 50 तथा वार्ड पार्षद या सदस्यों के लिए 50 चुनाव चिन्ह मुख्य चुनाव चिन्ह के रूप में निर्धारित किए गए हैं। वीडियो बना रहे युवक को हाथियों ने पटक कर किया अधमरा। Jharkhand के चतरा जिले के सिमरिया प्रखंड में जंगली हाथियों का वीडियो बनाना एक युवक को काफी महंगा पड़ा है। युवक को वीडियो बनाते देख हाथी भड़क उठे, उसे उठा उठा कर बुरी तरह से पटक दिया। इससे युवक गंभीर रूप से घायल हो गया है। ग्रामीणों की सहायता से उसे तत्काल रेफरल अस्पताल सिमरिया लाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे बेहतर उपचार के लिए हजारीबाग रेफर कर दिया है। जानकारी के अनुसार यह घटना सिमरिया प्रखंड के चंदिया गांव की है। सरायकेला खरसावां से अंचल निरीक्षक पाँच हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। पूर्वी सिंहभूम जिले से सटे सरायकेला खरसावां जिले के निमडी अंचल कार्यालय के अंचल निरीक्षक खेला राम मुर्मू को एसीबी कोल्हान की टीम ने पाँच हजार रुपये रिश्वत लेते गुरुवार को रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। उसके पास से रिश्वत की रकम भी बरामद कर ली गई है। एसीबी की टीम उसे गिरफ्तार कर जमशेदपुर के सोनारी स्थित एसीबी कार्यालय लेकर पहुंची, जहां उससे पूछताछ की जा रही है। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले एसीबी टीम ने मानगो थाना प्रभारी राजीव रंजन सिंह को भी पच्चीस हजार रुपये रिश्वत लेने के आरोप में गिरफ्तार किया था। Cm Hemant से ईडी ने नौ घंटे में पूछे पैंतीस सवाल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से एक हजार करोड़ के अवैध खनन के मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने गुरुवार को लंबी पूछताछ की। दिन के 12 बजे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ शुरू हुई, जो रात नौ बजकर चालीस मिनट तक चली। वहीं रात के करीब आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर सीएम की पत्नी कल्पना सोरेन भी ईडी दफ्तर पहुंची, जहां लगभग एक घंटे ईडी दफ्तर में रहने के बाद पत्नी कल्पना सोरेन के साथ ही सीएम ईडी दफ्तर से बाहर निकले। सूत्रों ने बताया है कि ईडी ऑफिस से लौटने पर मुख्यमंत्री ने अपने मंत्रियों और विधायकों को बताया कि ईडी ने उनसे 35 सवाल पूछे हैं। सीएम ने विधायकों को यह भी बताया है कि उन्होंने ईडी के अधिकारियों से कहा है कि आपके तरफ से भी पारदर्शिता दिखनी चाहिए। मुख्यमंत्री आवास पर पहुंचने के बाद यूपीए के सभी मंत्री विधायकों से सीएम ने मुलाकात की।
पिछड़ों को राजनीतिक रूप से दरकिनार करने का षड्यंत्र कर रही सरकार। नगर निकाय चुनाव में ओबीसी आरक्षण समाप्त किए जाने के विरोध में आजसू पार्टी ने राज्य स्तरीय आंदोलन किया है। मुख्य कार्यक्रम मोराबादी मैदान से राजभवन तक मार्च के रूप में रहा, जिसे पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने राज्य सरकार पर हमला करते हुए इसे सोची समझी साजिश बताया। वहीं आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने मार्च के दौरान कहा है कि सोची समझी साजिश के तहत ओबीसी को राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र में भागीदारी और प्रतिनिधित्व से रोकने के लिए सरकार हर हथकंडे में अपना रही है। कोर्ट फी मामले पर एक दिसंबर को अगली सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में Jharkhand स्टेट बार काउंसिल द्वारा कोर्ट फी अमेंडमेंट एक्ट को चुनौती देने वाली जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से बनाई गई तीन सदस्यीय कमेटी की रिपोर्ट सौंपी गई। प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता राजेंद्र कृष्ण और एमिकस क्यूरी, वरीय अधिवक्ता बीपी सिंह ने कोर्ट को बताया है कि यह रिपोर्ट समिति की अनुशंसा है। जब तक इस पर राज्य सरकार का कोई निर्णय नहीं होता तब तक इसका कोई महत्व नहीं है। कोर्ट को बताया गया कि नए कोर्ट फी कानून में दो अनुसूची है। इसमें समिति ने केवल अनुसूची एक के बारे में ही अनुशंसा की है, लेकिन अनुसूची दो जो हाई कोर्ट की फीस से संबंधित है, इस पर कमेटी ने कोई अनुशंसा नहीं की है। बिहार में चौवालीस हजार पदों पर होगी पुलिस बहाली। बिहार में जल्द ही चौवालीस हजार पुलिसकर्मियों की बहाली होने वाली है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पुलिस मुख्यालय द्वारा प्रस्तावित बहालियों की प्रक्रिया को तेज करने का निर्देश दिया है। बिहार में फिलहाल पुलिस बल की क्षमता इक्यानवे हजार की है, यानी बिहार की आबादी के अनुपात में प्रत्येक एक लाख लोगों को एक सौ पंद्रह पुलिसकर्मी हैं। बता दें, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसका ऐलान करते हुए कहा है कि एक लाख बावन हजार पुलिसकर्मियों की बहाली का लक्ष्य रखा गया था। इसमें से बचे चौवालीस हजार पदों की रिक्तियों को जल्द भर दिया जाएगा। अवैध उत्खनन मामले में रैयतों को छह करोड़ का नोटिस। खनन विभाग ने अवैध उत्खनन मामले में शिकारीपाड़ा के कुलगुल्ली डंगाल में रैयतों को छह करोड़ रुपए जमा करने का नोटिस भेजा है। इसके बाद रैयतों ने बाबूलाल मरांडी से मुलाकात की और गरीब रैयतों को भाजपा की ओर से पूरा सहयोग करने का भरोसा दिया। दरअसल शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र के कुलकुल्ली डंगाल गांव के कई रैयतों को खनन विभाग ने अवैध खनन का मामला कुछ दिन पूर्व दर्ज कराया गया था। इस नोटिस में उन्हें खनन विभाग में छः करोड़ चौंतीस लाख रुपए जमा करने को कहा है। ओपन कराटे चैंपियनशिप में खूंटी के 50 खिलाड़ी लेंगे हिस्सा। Ranchi स्थित खेलगांव में 18 से 20 नवंबर तक आयोजित होने वाली Jharkhand राज्य ओपन कराटे चैंपियनशिप में हिस्सा लेने के लिए खूंटी के बावन कराटे खिलाड़ियों का चयन किया गया है। यह आयोजन Jharkhand स्पोर्ट कराटे एसोसिएशन द्वारा आयोजित किया गया है। सभी चयनित खिलाड़ी शुक्रवार को खेलगांव के लिए रवाना होंगे।
यह जानकारी देते हुए खूंटी जिला स्पोर्ट्स संघ के सचिव हेजाज असदक ने बताया है कि टीम का कप्तान शीतल टोपनो और उप कप्तान निराली गुड़िया को बनाया गया है। राज्य स्तरीय कला उत्सव 22 और 23 नवंबर को। Jharkhand में राज्य स्तरीय कला उत्सव का आयोजन 22 और 23 नवंबर को किया जा रहा है। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद में इसका आयोजन होगा। 10 विधाओं में जिला स्तर पर आयोजित कला उत्सव में अव्वल आने वाले एक एक छात्र व छात्रा इसमें शामिल हो सकेंगे। राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में अव्वल आने वाले तीन छात्र छात्राएं राष्ट्रीय कला उत्सव प्रतियोगिता में शामिल होंगे। ग्यारह नवंबर को सभी जिलों में जिला स्तरीय कला उत्सव का आयोजन किया गया था। Jharkhand में उग्रवादियों का तांडव, पावर ग्रिड में लगे जेसीबी में लगाई आग। Jharkhand में लंबे समय के बाद एक बार फिर पीएलएफआई उग्रवादियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हुए जमकर तांडव मचाया है। मामला सिमडेगा से जुड़ा है, जहां के कोलेबिरा थाना क्षेत्र के निर्माणाधीन पावर ग्रिड निर्माण कार्य में लगे जेसीबी और ट्रैक्टर में पीएलएफआई उग्रवादियों ने आग लगा दी। वाहनों को आग के हवाले करते हुए फायरिंग भी की गई। घटना सिमडेगा जिले के कोलेबिरा थाना क्षेत्र के नौटोली पंचायत में कोलेबिरा हरिजन कॉलोनी के समीप बन रहे पावर ग्रिड निर्माण कार्य स्थल की है। होमगार्ड को सेवा मुक्त किए जाने के आदेश रद्द। होमगार्ड मुख्यालय के सेवा मुक्ति संबंधी आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। इस सुनवाई में Jharkhand हाई कोर्ट ने होमगार्ड को नौकरी से हटाने के फैसले को खारिज कर दिया है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट के न्यायाधीश आनंद सेन की अदालत में होमगार्ड मुख्यालय के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत ने मामले में सभी पक्षों को सुनने के बाद होमगार्ड मुख्यालय द्वारा होमगार्ड को सेवा मुक्त किए जाने के आदेश को रद्द कर दिया है। सीआईडी का मतलब फंसाओ धसाओ, रामेश्वर उरांव। जिला पुलिस जिन मामलों को नहीं सुलझा पाती उसकी जांच की जिम्मेदारी सीआईडी यानी अपराध अनुसंधान विभाग को सौंपी जाती है। सीआईडी में किस तरह से काम होता है इसके बारे में भारतीय पुलिस सेना से रिटायर होने के बाद राजनीति में कदम रखने वाले डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने विस्तार से बताया है। उन्होंने सीआईडी की परिभाषा तय की है, जिसमें कहा है कि सीआईडी का मतलब है फंसाओ धंसाओ और दूध का दूध पानी का पानी कर दो। यानी सीआईडी के लोग किसी को किसी मामले में फंसा सकते हैं, किसी भी मामले को ऐसे दबा सकते हैं कि वह फिर खुले ही नहीं। लेकिन अधिकारी ईमानदारी से काम करे तो पूरे केस को पारदर्शी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। कैश कांड को लेकर विधायक नमन बिक्सल ने कही बड़ी बात। कोलेबिरा विधायक नमन बिक्सल कोगाड़ी ने अपनी बात मीडिया के सामने रखी। उन्होंने कहा है कि सरकार स्थिर है, इसे लेकर कोई संदेह नहीं है। यह पूछे जाने पर कि आप ही की पार्टी के लोगों ने आप लोगों के ऊपर आरोप लगा दिए थे, ऐसे में आपका क्या कहना है? चूँकि पार्टी के हालिया बैठक में आप लोगों को नहीं बुलाया गया था, क्या आपकी पार्टी आपके साथ है? इस पर विधायक कोगाड़ी ने कहा है कि मामला अभी कोर्ट में विचाराधीन है और हम न्यायालय का पूरा सम्मान करते हैं। हमने अपनी बात पार्टी आलाकमान के समक्ष रख दी है।
विधायक इरफान अंसारी ने कहा, मैं Cm Hemant के साथ। कांग्रेस से निलंबित विधायक इरफान अंसारी ने राज्य में उत्पन्न सियासी संकट में Hemant सरकार को साथ देने की बात कही है। बता दें, बातचीत में उन्होंने कहा है कि जब जब Hemant सरकार पर संकट आई है तब मैं उनके साथ रहा हूँ। इस बार भी मैं उनके साथ हूँ। कुछ लोगों ने उनके साथ मेरे संबंध खराब करने की कोशिश की है। आपको बता दें कि वे गुरुवार सुबह यूपीए विधायक दल की बैठक में भाग लेने सीएम आवास पहुंचे थे। कमांडेंट को सबक सिखाने सीआरपीएफ कैंप से इंसास लेकर भागा था जवान। सीआरपीएफ एक बटालियन के कैंप से दो इंसास राइफल चोरी करने का आरोपी सस्पेंड जवान रोहित कुमार को आदित्यपुर थाना की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी जवान की गिरफ्तारी बिहार के भोजपुर से हुई है। आदित्यपुर थाना में सीआरपीएफ डीआईजी और आदित्यपुर पुलिस उससे पूछताछ कर रही है। मालूम हो कि आरोपी ने दो राइफल की चोरी कर ली थी, जिसे आदित्यपुर पुलिस ने भोजपुर स्थित आरोपी के घर के पीछे से बरामद किया है। पलामू के राशन डीलर्स को डीसी की कड़ी चेतावनी। पलामू में राशन डीलरों के खिलाफ लगातार अनियमितता का मामला प्रकाश में आता रहा है। इस मुद्दे को लेकर पलामू डीसी ने सख्त कदम उठाया है। गुरुवार को समाहरणालय में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान उन्होंने मीडिया के सवालों के जवाब में कहा है, अनियमितता बरतने वाले राशन डीलरों को किसी भी कीमत में नहीं छोड़ा जाएगा। उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि मेरे रहते कोई गरीबों को भोजन छीने या बर्दाश्त नहीं करूंगा। उन्होंने कहा है कि कई ऐसे मामले मिले हैं जिसमें मुखिया के शामिल होने की भी बात जांच में सामने आई है। वैसे मुखिया को नोटिस भेजा जाएगा, जरूरत होने पर उन्हें पद मुक्त भी किया जा सकता है। लोहरदगा में आईआईटी और नीट की तैयारी। एससीए मद अंतर्गत जिला प्रशासन लोहरदगा और institute of hotel management, catering technology and applied nutrition Bombay Ranchi के बीच एमओयू किया गया है। सांसद सुदर्शन भगत ने लोहरदगा जिले में नीट व जेई की प्रवेश परीक्षा की तैयारी के इच्छुक छात्र छात्राओं के लिए डीएमएफटी मद से होमी जहांगीर कोचिंग सेंटर का उद्घाटन किया। इस मौके पर सांसद ने कहा है कि अब लोहरदगा के प्रतिभाशाली छात्र छात्राएं जो मेडिकल व इंजीनियरिंग की प्रवेश परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, उन्हें लोहरदगा जिला में ही तैयारी कराई जाएगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.